अलो फ्रेंड्स वेल्कम टू निटिंग चूटर देखिए आज मैं ये मल्टी कलर का डिजाइन लेकर आई हूँ ये इसे आप बच्चो के स्वेटर में डाल सकते हैं ये देखिए छे फंदो का डिजाइन है यहां से ये बीच फंद में हमने पांच फंदे लिए है और यहां पर हमने एक फंदा लिया है आप इसमें सिक्स के मल्टिपल फंदे प्लस वन फंदा डालिया आप जैसे हमने यहां से एक पाँच एक पाँच इस तरह से लिए हैं यह लास्ट में एक फंदा बुनने के लिए एक फंदा एक्स्ट्रा रखेंगे इसमें यह देखिए यहां मैंने यह तेरा फंदे लिए हैं यानि 6, 6 और 1 प्लस अब हम इसको बनाएंगे सबसे पहले एक फंदा हम रड कलर का लेंगे और 5 फंदे हमें वाइट कलर के लिएने हैं उसके बाद फिर वन रड लेंगे फिर पांच वाइट लेंगे और लास्ट का एक फंदा बचेगा उसको भी हम रड लेंगे इस तरह से बुनेंगे हम इसके बाद हम ने ये शुरू में दो रड करने है और ये तीन वाइट करने है इसके बाद फिर तीन रड होंगे इस बार हम यहां एक फंदा सफेद हो जाएगा ये वाइए यहां ये रड हो जाएंगे एक वाइट और पांच रड हो जाएंगे इस बार शुरू में तीन रहेंगे ये तीन रड करेंगे एक वाइट और पांच रड एक वाइट और तीन रड एक वाइट और तीन रड लो गिए या हुआ अएधिके ये मई चार तीन सलाई हो गई है पूरी इग दो तीन और चौथ है स्लाई में हमें पिर दूसरा करण लगाना हो तिं के दूसरा कलर लगाएंगे हम यह यह पहले कलर के बाद पीच में एक वाईट पटी ले अगर आप चाहें तो इसमे यह ना लेक्षा कि यही यहां से शुरू कर सकते हैं जैसे भी करना चाह। लेकिन डाग कलर के बीच में जब एक लाइट कलर आ जाता है तो वो ज्यादा ब्राइट दिखता है यहाँ पर हम एक वाइट और यह पाच रेड हो जाएंगे यह देखें एक वाइट यह देखें इसके बाद हम यह फिर शिरू के दो वाइट कर देंगे तीन रेड तीन रेड और यह लास्ट के दो वाइट यह पूरा होने लगा डिजाइन फिर से शुरू में यह तीन वाइट यहाँ एक रेड हो जाएगा यह पांच वाइट हो जाएंगे यह यह थो पूरा हो गया यह यह 6 सलाई में पूरा हो जाएगा डिजाइन अब हमें जब शुरू करना यह तो हमें यह ब्लू कलर अगर लगाना है तो हम पहला फंदा ब्लू लेंगे पांच वाइट फिर यह वाला ब्लू फिर पांच वाइट आपको हर बार इसी तरह से रिपीट करते जाना है ग्राफ को इसका वीडियो में मिल जाएगा ग्राफ में देखके आप इसको आसानी से डाल सकते ह देखिए छे सलाई का डिजाइन है और छे फंदो का डिजाइन है अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया है तो इसे लाइक और शेर जरूर करें थैंक यू